विंटर्स टाइम मेनेजमेंट हो या फिर मेरी विंटर रूटीन या फिर सवाल हो कि क्या विंटर्स में भी हम अपने दिन को प्रड़क्टिव बना सकते हैं सब सवालों के जवाब इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे क्योंकि मेरे ख्याल से ऐसा कोई काम नहीं है जो समर में हम करते हैं लेकिन विंटर्स में नहीं जब बच्चों का स्कूल जाना कुकिंग लॉunडрь डेटी क्लीनिंग सब काम सेम‐ होते हैं तो फिर विंटर्स में दिन की शुरुβαाद भी सेम टाइम पर ही होनी चाहिए मुझे पूछा जा रहा है कि winters में मेरा wake up time क्या है जिसमें की बहुत सदा difference नहीं है summers में मैं 4.30 पे उठ जाती हूँ और आज कल winters में 5.10 मिनट पहले ही मेरी morning हो जाती है क्योंकि summers में मैं छट पे चली जाती हूँ deep breathing के लिए और winters में ठंड की वज़ा से नहीं जा पाती और आज कल तो वैसे भी धूब का ना निकलना और fog इतनी पढ़ रही है कि temperature काफी low जा चुका है लेकिन मौसम कोई भी हो अगर दिन की शुरुआत लेट होगी तो obviously आपका दिन productive कभी नहीं हो सकता winters में air काफी dry होती है इसलिए आपकी skin को बार-बार moisturize करने के जोट पड़ती है तो इसलिए सुबा उटके पहला काम मेरा भी यही होता है कि पहले मैं अपने hands और face पे lotion लगाती हूँ और उसके बाद तयारी करती हूँ अपने internal organs को clean करने की winters में अगर ये काम room के अंदर ही किया जाए तो better रहेगा बाहर का मौसम एक तो आपको uncomfortable feel कर आएगा क्योंकि बहुत ठंड है और उतनी ठंडी हवा lungs में जाना भी ठीक नहीं है सबसे पहले कुछ stretching exercises जो कि time to time में change करती रहती हूँ लेकिन 8 से 10 बार सूर्य नमस्कार is the best way to stretch your body इसे easily आपके body भी warm up हो जाती है और उसके बार शुरू करती हूँ मैं प्रानाया जिसमें होती है सुदर्शन क्रिया अपने lungs में धेर सारी oxygen पहुंचाने के लिए और अपनी energy को boost करने के लिए ये best क्रिया है art of living का course मैंने किया था उनी से मैंने ये क्रिया सीखी थी और उसके बार से लेके अब तक मैं इस क्रिया को करती हूँ तो winters में जब हम excuses बनाते हैं कि body support ही नहीं करती तो योग कैसे करें या workout कैसे करें तो body तो कभी भी support नहीं करती क्योंकि जो body उसने दी है actual में वो priceless है और उसे ही हम सबसे ज़्यादा carelessly use करते हैं और अपने unhealthy lifestyle और physical activity ना करने से इसे बिमारियों का घर बना लेते हैं जब तक हम इस body की कीमत नहीं समझेंगे तब तक हमें exercise करने की importance भी समझ में नहीं आ सकती थोड़े दिर meditation करके मैं खुद को और भी ज़्यादा शांत और strong feel करती हूँ और इस पूरी routine को follow करने के लिए मुझे 40-45 minutes लग जाते हैं और 6-15 तक मैं आ जाती हूँ kitchen में क्योंकि 7-10 तक उदे की bus आ जाती है तो उससे पहले पले मुझे breakfast उसका टिफन सब ready करना होता है और अगर मेरे पास time होता है तो मैं lunch भी साथ ही में ready कर लेती हूँ electrical kettle में पानी रखती है गरम करने के लिए क्योंकि मुझे lemon water लेना है और तब तक मैं लगा रही हूँ बरतन जो रात को धोके रखे थे जो dry हो चुके होते हैं कि one by one आपके to do list के सब काम खतम हो जाएं और अच्छे से cover किया हो तो winters में भी दहीं काफी अच्छा जम जाता है और अब बना रही हूँ मैं अपने लिए lemon water winters में lemon health के लिए अच्छा नहीं होता ये बहुत बड़ा मित है तो season कोई भी हो मेरी तो morning की शुरुआत ही lemon water से होती है और पिछले दो साल से तो आप भी मुझे lemon water पीते हुए देख रहे हो अगर मुझे कोई problem होई होती तो मैं जरूर आपके साथ भी share करती आपकी skin और दूसरे useful tissues को maintain करने के लिए vitamin C आपको हर season में चाहिए जो मैंने रात को ही chop कके रखी थी तो ये है gajar और साथी में ये piece ममा ने छील के दो के रख दिये थे इनको भी freeze नहीं किया है और ये कुछ frozen piece है और साथी ये broccoli है जिसको मैंने काट के blanche कर लिया था और इसको freeze कर लिया है broccoli वैसे भी बहुत जल्दी yellow हो जाती है बट इस तरह रखने से वो काफी लंबा time चल जाती है और जितने भी pieces आपको चाहिए आप आराम से निकाल सकते हैं और बहुत सारे meals में यूज कर सकते हैं अब तक आप बाकी की तियारी करें थोड़ा सा गरम पानी डालके इसको side रखते हैं जैसे कि मैंने frozen piece में भी डाल दिया है उदे के different के लिए plus हम सब के breakfast के लिए आज मैं बना रही हूँ पोखा तो सबसे पहले मैंने पोखा को गरम पानी में थोड़ा सा dip कर दिया था दो-चार मिनट के लिए उसके बाद इसको रख दिया चन्नी में निकालके और साथ ही ready करेंगे हम तड़का कड़ाई में थोड़ा सा तेल डाला है और साथ ही add कर दी है उसमें थोड़ी सी राई अब vegetables डालती जाऊंगी सबसे पहले मैंने डाली है उसमें गाजर और उसके बाद डाल दी हूँ कटी हुई शिमला मिर्च साथ ही डाल देंगे broccoli जो की हमने पानी में डिप कके रखी थी और मटर भी डाल दी है vegetables आप अपनी choice की डाल सकते हैं और वैसे भी आजकल winters है तो बहुत सारी vegetables मिल जाती है थोड़े से mushroom डाल दी हैं कटे हुए green chillies डाल दी हैं सबको थोड़ा सा मिला लेना है उसके बाद डालेंगे salt turmeric powder थोड़ा saute करेंगे इनको सबजीओं को थोड़ा सा पकने ले बहुत सदा पकाने की ज़रूरत नहीं है इस वक्त time हो गया है 6.30 थोड़ी से हमने ये घड़ी like 10 मिनटस हमने इसको आगे रखा हुआ है और बाहर का weather में आपको दिखाती हूँ और आप देख सकते हैं कि अभी तक भी कितना अंधेरा है और हर तरफ foggy fog नजर आ रही है और summers की बात करूँ तो इस वक्त तक मैं stuffy को walk से लेके वापिस भी आ चुकी होती हूँ और देख सकते हैं आप ऐसा लग रहा है कि बारिश हुई है लेकिन ये बारिश नहीं ओस की वज़ा से गीला है और इतने में ही सबजी पक्चु की थी तो मैंने आते ही डाल दिया इसमें पोहा इन सब चीजों को बस अच्छे से मिला लेना है थोड़ा सा मैं इसमें पनीर भी आड़ करूंगी इसके टेस्ट को बढ़ाने के लिए बोहा तो मिन्टों में ही रेडी हो जाता है अगर वेजटेबल्स आपने काट के रखी हैं तो मेरे पास टाइम बचा हुआ है वी मैं बना रही हूँ आलू मटर की सबजी लंच के लिए सबसे पहले मैंने कूकर में थोड़ा सा तेल डाला है उसके बाद छोटी लाइची और दाल चीनी डाली है जीरा डाल दिया है धनिया डाला है कटा हुआ लसुन डाल दिया है अब अनियन्स डाल रही हूँ थोड़ा सा इसको सौटे कर लेंगे अब डाल देंगे इसमें सीजनिंग, सॉल डाला है, टर्मरिक पाउडर डाला है उसके बाद में इसमें डाल दूँगी कटे हुए टमाटर और ग्रीन चिलेज बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, आलू मटर की हो सकता है, आप इसी तरह से बनाते हो सिर्फ मैंने इसमें चोटी लाइची और दाल चीनी का फ्लेवर दिया है, दोनों ही चीजों का फ्लेवर मुझे बहुत दादा पसंद है शाही पनीर या फिर चिकन बनाना हो, मटर पनीर, एक करी, आलू मटर, इन सब चीजों में ही छोटी लाइची और दाल चीनी में ज़रूर अड़ करती हूँ तो लंच के लिए जो भी चीज बनानी है, वो फिर थोड़ा रुके ही बनाती हूँ काम खतम हो जाता है, उदे की बस आएगी 7-10 पे और अभी साथ भी नहीं बजे हैं और वो नीचे भी नहीं आया रेडी होके, तब तक मैं अपना फर्स्ट मील ले लूँगी बनाना, उठे हुए मुझे दो घंटे हो चुके हैं और अभी तक मेरा पेट खाली है, तो बनान लेना ही बेस्ट रहता है, सुबा के टाइम पे चाय में बिल्कुल नहीं बीती हूँ, अब फटा फट से उदे का टिफन भी पैक कर लेते हैं, आज वो बहुत एकसाइटिड भी है स्कूल जाने के लिए, क्योंकि आज उसका लास्ट डे है स्कूल में विंटर ब्रेक से पह काम होता है, दोनों ही मील्स अगर अर्ली मॉर्निंग डेडी हो जाएं तो काफी हद तक काम कम हो जाता है, इसलिए मैं हमेशा जोर देती हूँ कि अपने काम को लिखना बहुत जरूरी है, चाहे वो कुकि कोई भी काम जब प्री डिसाइड़ होगा, तब ही वो प्री प्लै आज मेरा प्लैन है, मैं पंजीरी लड़ू बनाऊंगी, चोकि उसे पसंद भी है, और एक लड़ू खाने से मतलब आपका ब्रेकफास्ट हो गया, और इस क्लॉक के मताबिक 720 हो गए है, बाहर लाइट तो हो गई है, बर हलकी हलकी फॉक अभी भी है, निउस्विपर आ गया ओके, ओगो, गुट मॉर्निंग, गुट मॉर्निंग, चले, घुमी घुमी चले, ऐसे वेदर में खुद को पोटेक्ट करना भी ज़रूरी है, इसलिएक अच्छी खासी हैवी बेट की जैकेट पहन के जाती हूँ, फॉर्टी मिनिट्स की वॉक के बाद मैं और स्टफी वापिस आ गए थे, और आते ही मैंने अपना बेडरूम थोड़ा सेट किया, एट थर्टी के अराउंड हम लोग ब्रेकफास्ट कर लेते हैं, और दूद बना रही हूँ मैं अपने हस्बंड और मदर के लिए, वो पीती हूँ, कायज मुझे अच्छा नहीं लगता है, सब लोग मुझे पूछते भी हैं, कि मैं आपको दूद पिते होई नहीं देखा, मैं या तो ग्रीन टी लेती हूँ, या फिर कॉफी पीती हूँ, और दूद की बजाए मैं दहीं खाना ज्यादा पसंद करती हूँ, औ नहीं तो बिस्तर पे बढ़ जाओंगी, और उनका ये सोचना काफी हद तक सही भी है, क्योंकि बॉड़ी को हम जिस तरह का बनाएं, वो उसी तरह की बन जाती है, 8.30-9 ब्रेकफास्ट टाइम होता है, और साथ-साथ कुछ ना कुछ गपशब भी चलती रहती है, तो 9.30 के आराउंड मैं क्लिनिंग पार्ट शुरू करती हूं, तो टूस्डे है, तो टूस्डे को मैं मोस्ली कारपेट्स और रग्स वगरा वैक्यूम करती हूं, लेकिन अब विंटर्स हैं, तो विंटर्स की वज़ा से बहुत ज़ादा डस्ट होती नहीं है, और क्लीन चीज़ों क और धूप निकलने के आज भी कोई असार नहीं है, इसलिए लॉंडरी करने का कोई फाइदा नहीं है, जो लॉंडरी मैंने अल्री करके रखी है, वो भी धीरे धीरे सूख रहे हैं, कम से कम दो से तीन दिन लग जाते हैं, जब उनको अंदर सुखाते हैं, तो साथ की साथ जितने सूखते जाते हैं, उनको फोल्ड करके रखती जाती हूं, कुछ कपड़ों को ममा नीचे फोल्ड कर रहे हैं, कुछ को मैं यहां ऊपर ले आई हूं, जो मेरे रेगुलर फॉलोर्स हैं, वो शायद सोच भी रहे होंगे कि मैंने आज अपना वर्काउट स्केप कर दि यानि कि विंटर्स में जब आप शार नहीं लेते हैं, तो ड्राइ क्लिनिंग ही कहते हैं, ऐसा नहीं है कि मैं किसी दिन नहाना स्किप करती हूं, आज कल मैंने वो टाइम अपना शाम को रख दिया है, और क्यूं रखा है वो भी आपको पता चल जाएगा, और ग्यारा मजे कि अराउन मैं बिल्कुल फ्री हो जाती हूं, तो इस टाइम का यूटिलाइज मैं अपने हिसाब से करती हूं, और सब कपड़े चेंज करने के बाद थोड़ी दिर मैं अपना सोशल मीडिया चलाऊंगी, यानि कि जो मैसिजिस वगरा आय होते हैं, मैं उनको चेक कर लेती ह जितनी भी चीजें ड्राइ रोस्ट करने वाली हैं, सबसे पहले हम उनी को रोस्ट करेंगे, तो यहां से 1-5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पे मैंने इसे रोस्ट कर लिया है, और उसके बाद उसी कड़ाई में मैंने डाल दिये हैं, दो कटोरी के अराउंड वाइट तिल, इसक उसके बाद मैंने कड़ाई में डाला है, आधि कड़ाई में डाला है और जिसे हम सौंट का पाउडर भी कहते हैं, इससे काफी अच्छा फ्लेवर आता है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन अभी मैंने थोड़ा सा लिया है, अगर मुझे कमी लगे की तो मैं बाद इनकाल देंगे थोड़ी सी जाग भी आती है तो कोई बात नहीं यह सारा का सारा घी आपको वैसे भी पिनियों के लिए चाहिए है थोड़ा सा गी में और डाल दी हूं क्योंकि कम पढ़ रहा था इसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है रेसिंज यानि किश्मिश थोड़ी सी फूल जाती है यह बहुत अच्छी लगती है तो इसको भी आप फ्राइ कर लें सारे ड्राइफ फूट्स को फ्राइ करने के बाद हम इनको ग्राइंड करेंगे लेकिन रेसिंज को हम ग्राइंड नहीं करेंगे इनको हम एज़टी सी डालेंगे अब उसी घी में मैंने डाल कर लेने हैं वालनट यानिकी अखरोट अब लास्ट में हम फ्राइ करेंगे मखाना तो जितना भी घी आपकी कडाई में होगा सारा यह अब्जॉब कर लेंगे तो ख्याल रहे कि बहुत जादा घी उस टाइम बर्तन में ना हो उतना ही रखें जितना की फ्राइ करने के नहीं डाले है बस इतना है कि इसमें देशीगी बहुत जादा जाता है तो इसलिए इनको खाना है पर इतनी क्वांटिटी में खाना है जितना आप उसको बर्न भी कर सकें क्योंकि यह हाई कैलरी लडू है चाहिए हेल्दी भी है लेकिन फिजिकल एक्टिविटी भी इसके स इतनी उसकी requirement होगी क्योंकि हमें इसे सूखा roast नहीं करना है अगर सिरफ पंजीरी बनानी हो तो आप थोड़ा सूखा भी रख सकते हैं लेकिन क्योंकि हमें लडू बनाने है तो गी हमें इसमें अच्छा खासा चाहिए आटा कच्चा नहीं रहना चाहिए इसको आपको अच क्योंकि कड़ाई गरम है तो यह और भी रोस्ट होता रहेगा तो अलग से मैं इसी किसी प्रात में निकाल लूँगे और उसमें ही डाल दूँगी सारे के साड़े ड्राइफ फूट्स भी नॉर्मल टेंपरेचर पे आने लिए थोड़ा सा इसको टाइम लगेगा इसलिए हाथ बचाके रखें क्योंकि यह बहुत गरम होता है लेकिन बहुत ज़़ा ठंडा भी इसको हमने होने नहीं देना है अब इसमें मैं डाल दिया है देसी खांड आप शक्कर भी डाल सकते हैं लेकिन मेरको वो शक्कर प्योड जो शक्कर में यूज़ करती हूं मुझे मिली इसलिए मैंने देसी खांड का यूज़ किया है जो स्पेशली पंजीरी के लिए ही यूज़ की जाती है इसी मूमन पर देसी घी में भून के मैंने और डाल दिया है सौंट पाउडर क्योंकि मुझे इसका टेस्ट थोड़ा कम आ रहा था अब बना लूँगी मैं लड़ू इंजीरी लड़ू बनाने के लिए मुझे डेड़ घंटे का टाइम लग गया था अगर ममा यहां पर होते तो वो भी हेल्प कर देते तो और भी कम टाइम लगता लेकिन उनको कहीं जाना पड़ गया था तो वो चले गए लेकिन मेरे पास भी एक्स्ट्रा टाइम था तो उ फाइनली लंच पार्ट खतम करके मैं पहुंच गई हूँ अपने बेडरूम में इससे काफी टाइम पहले पहुंच आती हूँ लेकिन आज पंजीरी लड़ू बनाने के चक्कर में मेरा काफी टाइम लग गया लेकिन कोई बात नहीं अभी थोड़ दर में अपनी बुक री चार बजे उसे ड्रॉप करना और 5.30 पे उसे फिर से पिक करना इसी दरान हमारा टी टाइम भी होता है लेकिन मैं टी नहीं पीती हूँ समर्स में ग्रीन टी मैं जूर पीती थी लेकिन आजकल मैं फ्रूट लेती हूँ क्योंकि मुझे कॉफी लेनी होती है थोड़ी दिर के बाद वर्क आउट करने से पहले तो अभी ले रही हूँ मैं और बाकी सब को मैंने चाय दे दी है यानि कि 4 बजे से लेके साड़े 6 से पहले पहले मुझे अपना सारा काम खतम करना होता है जिसमें की टी टाइम होता है डिनर रेडी करना होता है जो बरतन होते हैं टी टाइ डिफरंट हो सकते हैं लेकिन काम सेम ही होते हैं ब्रेक से पहले मुझे क्या करना है और ब्रेक के बाद क्या और कब तक खतम करना है अगर वो टार्गेट बना के काम करूंगी तो डेफिनिटली सेल्फ केर के लिए टाइम बचेगा जुली मुंगी की दाल चड़ा दी है सॉ का लगाते वक्त इस तरह की अवाज का होना बहुत जरूरी है और साथी डाला है गरम मसाला और हरा धनिया अपना डिनर रेडी करने के साथ साथ में स्टफी का डिनर भी रेडी कर देती हूं उसके बाद बना देती हूं चपातियां फिर मुझे लेनी होती है ब्लैक कॉफी क्योंकि मुझे वक्त करना है तो वक्त करने से 15 मिनट पहले मैं ब्लैक कॉफी जरूर पिती हूं और स्टफी को लग रहा है कि यह मैट मैंने उसी के लिए बचाया है और राम से आके यहां पर बैठ गया है यह कुछ नौटी एलिमेंट्स है मेरे घर के जो मुझे वक्त के हम मेंसे बहुत सारे लोग विंटर आते ही एक्सराइज करना छोड़ देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि बॉड़ी में इतनी अनर्जी नहीं है या वो बहुती लेजी फील करते हैं लेकिन मेरा माना है कि विंटर में एक्सराइज करना और भी ज़्यादा ज़रूरी हो हो जाती है विंटर आते ही अगर हम पंजीरी लड़ जैसी चीज़े बनाते हैं ताकि हमारी हैल्थ अच्छी रहे और बॉड़ी हीट अप रहे तो ऐसी चीज़ों को खाने के साथ साथ उनको बर्न करना भी ज़रूरी होता है भर में बना हुआ आप कुछ भी खाते हैं तो उतना नुकसान नहीं करता जितना कि अगर बाहर का बना हुआ unhealthy food आप खाते हैं तो winters में वो आपके immune system को weak कर देता है दुनिया की किसी भी चीज़ को हम control नहीं कर सकते लेकिन एक चीज़ है जिस पर completely हमारा control होता है और वो है हमारी choices वो choices चाहे खाने पीने की हूँ या फिर exercise की winters में hibernate होने की बजाए खुद को fit और active रखा जा सकता है थोड़ा metabolism भी slow होता है लेकिन exercise metabolism को भी boost करती है winters में heart भी अच्छे से काम करता रहे इसलिए don'ts के pure workout ठंड की वज़े से start up ही थोड़ा सा मुश्किल होता है उसके लिए push your mind और start हो जाएं उसके बाद आपकी body जैसे heat up होती जाएगी आपको exercise करने में और भी जादा मज़ा आएगा अपना workout finish करने के बाद और शार लेने से पहले में washroom क्लीन कर लेती हूं क्योंकि सुबा के time पे नहीं कर पाती हूं शार नहीं लेना होता है सुबा तो इस रिए शाम को ही करती हूं क्योंकि dinner मैंने ready कर दिया है तो बे फिकर होके मैं अपना सब काम कर सकती हूं अपना workout मैंने कर लिया है washroom क्लीन करने के बाद मैं शार ले लूँगी मुझे इस बात की कोई चिंता नहीं है कि dinner अभी बनना है या कि सब को dinner करवाना है सब लोग अपना dinner ले ले लेते हैं 7 to 7.30 के बीच में पाप है साग है जो कल बनाया था सापने पापड लिया है मैंने डाल और आलूमेटर की सबजी लिया है husband ने लेकिन आज husband जल्दी आ गए थे ऑफिस से इसलिए हमने सिदा डिनर ही कर लिया और ये है मेरे बहुत ही productive day का last काम chopping करना सबसे last भी chopping करती हूं मैं रात को जब टीवी दे जो भी मुझे चाहिए वो मैं chop कर लेती हूं अपने दिन को जाधा productive बनाने के लिए पहला step जहां अपने दिन को early start करना है वहीं एक to-do list भी ready करना होता है otherwise जो काम आप 5-6 hours में खतम कर सकते हैं उसे करने में अराम से 10-12 hours लग जाएंगे और काम करते हुए अपनी distraction से दूर रहें I know ये वीडियो को जाधा ही लेंदी हो गया है I'm sorry for that और thanks करती हूं आप सब के प्यार और support के लिए वीडियो अच्छी लगी हो तो like शूर कीजेगा comment का wait रहेगा हमेशा की तरह मिलती हूं आपसे next वीडियो में नई topic के साथ till then bye take care and stay healthy